नमस्कार, nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं nagpur की विविध हलचल पर। कृषि पंप का बकाया बिजली बिल जमा करने पर 50% की छूट दी जा रही है और इस योजना की अवधि के सिर्फ 44 दिन शेष रह गए हैं। महावितरण की ओर से अपील की गई है कि किसान बिल तत्काल जमा कर योजना का लाभ उठाए। nagpur परिमंडल मुख्य अभियंता दिलीप दोड़के ने कहा कि निर्धारित अवधि पर बकाया जमा कर खुद को कड़ी कार्रवाई से भी बचाए। महावितरण कृषि बिजली नीति किसानों तक पहुंचाने के लिए एक गांव एक दिन का अभियान भी चला रही है। उन्होंने बताया कि इस नीति के लागू होने के पहले nagpur परिमंडल में किसानों पर बकाया राशि 902 करोड़ रुपए के करीब थी। इस योजना से लगभग 241 करोड़ रुपए माफ हुए हैं। 330 करोड़ पुराना बकाया और चालू बिल के 112 करोड़ मिलाकर 442 करोड़ रुपए जमा होने हैं। वर्ष भर में 65 करोड़ 24 लाख रुपए जमा हुए हैं। योजना के पात्र 1,83,000 किसानों में से परिमंडल में केवल 70,206 किसान ही योजना में सहभागी हुए हैं। दोड़के ने बताया कि वसूल की गई रकम का 33% गांव और 33% जिला स्तर पर बिजली इंफ्रास्ट्रक्चर विकास पर खर्च किया जाता है। शिक्षा का अधिकार कानून आरटीई के अंतर्गत निजी व बिना अनुदानित स्कूलों में आर्थिक दुर्बल व पिछड़ा वर्ग के बच्चों के प्रवेश हेतु जिले के छह स्कूलों में 6,186 सीटें उपलब्ध हुई है। शैक्षणिक वर्ष 2022-23 के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की प्रक्रिया गुरुवार से ही शुरू हुई। पहले ही दिन 7,200 से अधिक पालकों ने ऑनलाइन आवेदन जमा किए। इस बार गत वर्ष की तुलना में 19 स्कूलों में पंजीयन नहीं कराया है। वहीं दूसरी ओर आरटीई के नए नियमों की वजह से चार सौ सत्तावन सीटें बढ़ी है। इसका लाभ जरूरतमंद छात्रों को मिलेगा। पिछले वर्ष प्रवेश प्रक्रिया काफी देरी से शुरू होकर लंबे समय तक चली। इस बार आरटीई प्रवेश के लिए स्कूलों ने उत्साह नहीं दिखाया। पंजीयन में कुछ स्कूलों ने हिस्सा नहीं लिया। इसी वजह से इस बार स्कूलों की संख्या कम हुई है। शुक्रवार की रात 8 बजे तक 7,271 आवेदन किए गए। पिछली बार भी सीटों की तुलना में करीब 3 गुना आवेदन प्राप्त हुए थे। इस बार भी वही स्थिति होती नजर आ रही है। पिछले वर्ष जिले में आरटीई के अंतर्गत प्रवेश के लिए 680 स्कूलों में 5,729 सीटें आरक्षित की गई थी। करीब 29 महीनों से जिले की 250 जिला परिषद शालाओं के डिजिटलाइजेशन का प्रस्ताव सरकार के पास मंजूरी के लिए लटका हुआ है। निधि उपलब्ध होते हुए भी अब तक मंजूरी नहीं मिलने से शालाओं को डिजिटल नहीं बनाया जा सका है। दरअसल ग्रामीण भागों में बच्चों को कंप्यूटराइज्ड एजुकेशन देने के लिए और जिला परिषद शालाओं की गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए शालाओं के डिजिटलाइजेशन का कार्य शुरू किया गया है। अब तक जिले की एक शालाओं में एंड्रॉयड टीवी डिजिटल, 235 शालाओं में एलईडी टीवी डिजिटल व छह शालाओं में कंप्यूटर व प्रोजेक्टर की सुविधा उपलब्ध करवाई जा चुकी है। अब तक जिले की एक पैंतीस शालाओं में 1036 से अधिक का डिजिटलाइजेशन हो चुका है, लेकिन जब से सरकार बदली है तब से मामला लटक गया है। दरअसल बीते सवा दो वर्ष से अधिक समय से अन्य 250 शालाओं के प्रस्ताव को मंजूरी नहीं मिली है। जिन शालाओं का डिजिटलाइजेशन हुआ है, वास्तव में इससे विद्यार्थियों की गुणवत्ता बढ़ी है। इसे ही ध्यान में रखते हुए जिले की 100 फीसदी शालाओं को उक्त सुविधाओं से लैस करने की योजना है। जिला परिषद प्रशासन ने 10 करोड़ रुपए की मंजूर खनिज निधि में जो 8 करोड़ 20 लाख रुपए प्राप्त हुए थे। सीबीएसई में संबद्ध स्कूलों पर नियंत्रण रखने के लिए मौजूदा नियमों में संशोधन करना जरूरी है। इन स्कूलों के शिक्षकों और शिक्षकेतर कर्मचारियों पर अन्याय दूर करने जैसी अन्य मांगों के लिए CBSE school staff welfare association सिसवार के कानूनी सलाहकार एडवोकेट संजय काशीकर के मार्गदर्शन में लगातार मांग की जा रही है। बजट अधिवेशन में इस मुद्दे पर चर्चा होने की संभावना है। सिसवार ने 1 नवंबर 2021 को आंदोलन किया था, जिसमें सीबीएसई कर्मचारियों को न्याय दिलाने के लिए स्कूल प्राधिकरण स्थापित करने की मांग की गई थी। शीतकालीन सत्र के दौरान विधायक नागू गाणार द्वारा ये मुद्दा भी उठाया गया था, जिसमें सीबीएसई से संबद्ध स्कूलों में एक लाख से अधिक शिक्षकों और शिक्षकेतर कर्मचारियों की सेवाओं की रक्षा करने के लिए कानून तथा स्कूल ट्रिब्यूनल गठन करने की मांग का सरकार को पत्र दिया गया था। नागो गाणार ने 1 फरवरी 2022 को मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री, स्कूल शिक्षा मंत्री और अपर मुख्य सचिव को भी पत्र लिखा था। नागो गाणार ने maharashtra प्राइवेट स्कूल कर्मचारी विनियमन अधिनियम 1977, 78 और नियम 1981 एमपीईएस एक्ट के प्रावधानों के अधीन रहकर इन स्कूलों के कर्मचारियों की सेवा में संशोधन करने हेतु गैर सरकारी विधेयक भी पेश किया। संत सहजराम दरबार आहूजा नगर में भारतीय जनता पार्टी की बैठक में पूर्व विधायक मिलिंद माने, पूर्व स्थायी समिति अध्यक्ष वीरेंद्र कुकरेजा, मंगलवारी जोन अध्यक्ष प्रमीला मथरानी, कर वसूली समिति सभापति महेंद्र धनविजय, नगर सेविका सुषमा चौधरी, उत्तर nagpur महिला आघाड़ी अध्यक्ष सरिता माने, दरबार के विश्वस्त दादा समनुक दास सेतिया व वार्ड अध्यक्ष जगदीश वंजानी तथा उत्तर मंडल के उपाध्यक्ष राजू ढोलवानी की उपस्थिति में बड़ी संख्या में महिलाओं ने भाजपा में प्रवेश किया। इसके पश्चात एक ही परिवार के दो सपूत हितेश किशनचंद मोटवानी और मयूर किशनचंद मोटवानी, जिन्होंने कठिन परिस्थितियों से जूझकर सीए की परीक्षा में उल्लेखनीय सफलता हासिल की, उनका स्वागत किया गया और साथ में उनकी माताजी राधा किशनचंद मोटवानी का भी सत्कार किया गया। पूर्व स्थायी समिति अध्यक्ष वीरेंद्र कुकरेजा ने अपने उद्बोधन में कहा कि भारतीय जनता पार्टी ही एक ऐसी पार्टी है जो विकास के लिए कटिबद्ध रहती है। हमने इन पाँच सालों में आपके क्षेत्र में बहुत विकास कार्य किए व आगे भी हमको ऐसे ही बहुत सारे विकास काम करने हैं। आपके आशीर्वाद के बिना ये कार्य नहीं हो सकते, इसलिए आने वाले nagpur महानगर पालिका के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को भारी बहुमत से चुनकर लाए, यही अपील हम करते हैं।
महमूदा शिक्षण एवं महिला ग्रामीण विकास बहुउद्देशीय संस्था nagpur के अंतर्गत central India group of institution के पूर्व संध्या पर महान योद्धा छत्रपति शिवाजी महाराज की जयंती मनाई गई। इस कार्यक्रम के प्रमुख अतिथि maharashtra कांग्रेस कमेटी के अल्पसंख्यक विभाग के राष्ट्रीय समन्वयक मोहम्मद अहमद खान, पूर्व राज्य मंत्री डॉक्टर अनीस अहमद, maharashtra प्रदेश व्यापारी व उद्योग सेल के अध्यक्ष Atul Kotecha, Nizam Ansari, central India college of law के निदेशक doctor S M Rajan, DDUG K Y के निदेशक डॉक्टर तुषार मेश्राम उपस्थित थे। प्रमुख अतिथियों के हाथों छत्रपति शिवाजी महाराज के प्रतिमा पर माल्यार्पण किया गया और कार्यक्रम की शुरुआत की गई। छत्रपति शिवाजी महाराज की जयंती के उपलक्ष्य में डीडीयूजी के वाई के छात्रों को गणवेश किताब और मोबाइल टैबलेट किट का वितरण किया गया तथा गणमान्य व्यक्तियों के हाथों वृक्षारोपण किया गया। मोहम्मद अहमद खान ने अपने भाषण में महान छत्रपति शिवाजी महाराज के विभिन्न वीरतापूर्ण कार्यों के बारे में बताया और कहा कि उनके विचार, उनकी वीरगाथा भारतीयों के लिए प्रेरणा स्रोत है। शिवाजी महाराज धर्मनिरपेक्ष थे। उन्होंने कभी जाति, पंथ या रंग के खिलाफ भेदभाव नहीं किया। उन्होंने छात्रों से निडर बनने और सत्य और न्याय को बनाए रखने का आह्वान किया। नगर परिषद सीमा में 60 वर्ष पहले सन 1961 में मजदूरों के लिए 11 एकड़ जगह पर डॉक्टर शेख बुनकर कॉलोनी निर्माण की गई थी। तत्कालीन विभागीय आयुक्त ने बुनकर सोसाइटी से 11 एकड़ जमीन का सरकारी शुल्क भरवाकर अग्रिम कब्जा देकर शर्तों के आधार पर मंजूरी दी थी तथा अंतिम मंजूरी के लिए प्रस्ताव सरकार को भेजा गया था। तब से लेकर अब तक ये प्रस्ताव राज्य सरकार के पास लंबित है, जिस कारण से आज भी डॉक्टर शेख बुनकर कॉलोनी के निवासियों को वहां की जमीन का मूल दस्तावेज सरकार से पाने वाले प्रॉपर्टी कार्ड आखिर पत्रिका पर सरकारी लिखा होने से उनके मालिकी हक आज भी नहीं मिल पाया है, जिससे लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। हाल ही में रेवेन्यू मंत्री बालासाहेब थोरात से बुनकर संगठनों ने तथा शकूर नागानी ने भेंट कर इस मामले से अवगत कराया। थोरात ने मामले की गंभीरता को समझते हुए विभागीय आयुक्त तथा जिलाधिकारी को पत्र लिखकर इस जमीन का नए सिरे से प्रस्ताव तैयार कर अंतिम मंजूरी के लिए राज्य सरकार को भेजने का आदेश दिया है। हाल ही में केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने प्रेस के समक्ष कहा था कि नागरिकों की इच्छा नहीं होने से वे अजनी nagpur में प्रस्तावित इंटर मॉडल स्टेशन की परियोजना को छोड़ देंगे। इस बयान से nagpur का प्रत्येक नागरिक अचंभित है तथा इस मुद्दे को प्राथमिकता देते हुए शहर की प्रमुख संस्थाएं अजनी के समर्थन में एकजुट हुई है। शहर की प्रमुख संस्थाओं Butibori manufacture association, industries association, nagpur chamber of commerce limited, Nag vidarbha chamber of commerce, vidarbha economic development council, vidarbha industries association तथा vidarbha टैक्सपेयर्स एसोसिएशन ने nagpur स्थित अजनी क्षेत्र में प्रस्तावित परियोजना को अपना पूर्ण समर्थन दिया है। इंटर मॉडल स्टेशन ये एक यात्री टर्मिनल इंफ्रास्ट्रक्चर है जो विभिन्न परिवहन जैसे रेल, सड़क, mass rapid transit system, bus rapid transit तथा पैरा मॉडल को एकीकृत करता है। इंटर मॉडल स्टेशन यात्रियों को स्टेशन परिसर से बाहर निकाले बिना ही ट्रांजिट के दौरान परिवहन मोड बदलने की अनुमति देता है। इंटर मॉडल स्टेशन का उद्देश्य शहर में परिवहन नोड्स के एकत्रीकरण द्वारा शहर से बाहर जाने वाले व बाहर से आने वाले यात्रियों के कारण शहर में होने वाली भीड़ को कम करना है।
आभा बिज्जू पांडे को राज्य महिला आयोग का सदस्य बनाया गया है और उन्हें nagpur कार्य क्षेत्र दिया गया है। इस अवसर पर जमात इस्लामी हिंद nagpur महिला विभाग ने उनका सत्कार किया। बहुत से ज्वलंत मुद्दों पर विस्तृत चर्चा हुई। nagpur मेट्रो की शहर अध्यक्षा डॉक्टर साबिहा खान ने राज्य सरकार द्वारा सुपरमार्केट और किराना स्टोर्स में वाइन बिक्री के निर्णय पर चिंता प्रकट करते हुए बताया कि इस समाज में बाल अपराध और घरेलू हिंसाओं में महिलाएं ही पीड़ित होगी। कम आयु के लड़के लड़कियां सरलता से इसके व्यसन का शिकार हो जाएगी। उपस्थित महिलाओं ने हिजाब विवाद पर विचार व्यक्त करते हुए इसे अपना संवैधानिक अधिकार बताया। उन छात्राओं के प्रति समर्थन व्यक्त किया जो इस संवैधानिक अधिकार के लिए लड़ रही है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के नारे को हिजाब की आड़ में मुस्लिम छात्राओं को शिक्षा के अधिकारों से वंचित करने का प्रयास किया जा रहा है। ये चिंता का विषय है। नॉर्थ वेस्ट की स्थानीय अध्यक्षा बेनजीर खान और शबाना शेख ने महिलाओं के सरकारी सुविधाओं के लाभ तथा वाइन के दुष्परिणामों पर चर्चाएं की। आभा बिज्जू पांडे ने राज्य सरकार द्वारा अल्पसंख्यक महिलाओं के लिए योजनाओं पर वर्कशॉप रखने का आग्रह किया है। आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के 5 बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी है। इसी तरह 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर और मनपा स्त्री अस्पताल पांचपावली, प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। दीप स्तंभ फाउंडेशन ने गान कोकिला लता मंगेशकर को श्रद्धांजलि देते हुए शांत और मधुर वातावरण में कार्यक्रम मनाया। दीप स्तंभ फाउंडेशन की अध्यक्षा वैशाली कोहले के मार्गदर्शन और प्रमुख उपस्थिति में इस कार्यक्रम को अलग दिशा मिली। लता दीदी के सम्मान उपरांत सभी सहेलियों ने उनके गाए हुए गाने गाकर उनके प्रति अपना प्रेम और सम्मान व्यक्त किया। लता ने हजारों गाने गाए हैं और रोजाना उनके गानों को सुनकर उनको याद करते हैं। उनके गानों को सुनकर हम भाव विभोर हो जाते हैं। उस मधुर आवाज में हमें भगवान की पूजा नजर आती है। हमें उनकी आवाज एक अलग दुनिया में ले जाती है। न जाने कितने साल गुजर जाएंगे और कई पीढ़ियां चली जाएंगी, लेकिन ऐसी आवाज हमें नहीं सुनने मिलेगी। उनके गले में माँ सरस्वती वास करती थी। ऐसी विभूति आज हमारे बीच नहीं है। 6 फरवरी 2022 को उनका स्वर्गवास हो गया। दीपस्तंभ फाउंडेशन ने उनको श्रद्धांजलि देते हुए सभी महिलाओं ने उनके गाने गाए। इस अवसर पर स्मिता पांगुल, भारती उबाले, निर्मला टिक्कस, राजश्री खड़तकर, कीर्ति लाखे, मोटघरे, शोभा आसरे, नंदा कोलकुटे, इन सभी महिलाओं ने अपनी मधुर आवाज देकर लता के गाने गाकर उनके प्रति अपनी आदरांजलि अर्पित की।
सावनेर स्थित अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल में आज़ादी का बिगुल फूंकने वाले बड़े नामों में एक तात्या टोपे को विद्यार्थियों ने याद किया है। अठारह में स्वतंत्रता संग्राम की नींव रखने वाले तात्या टोपे ने पूरे देश में आज़ादी की चेतना का सूत्रपात किया और गुलामी को अपनी नियति मान चुकी पूरे देश की जनता को ये बताया कि आज़ादी क्या होती है और उसे हासिल करना कितना ज़रूरी है। उनके सम्मान में डाक टिकट भी जारी किया गया था। मध्य प्रदेश में तात्या टोपे मेमोरियल पार्क का निर्माण भी करवाया गया। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई का जिक्र तात्या टोपे के जिक्र के बगैर अधूरा ही माना जाता था। विद्यार्थियों ने उन पर भी अनुच्छेद लिखा। अरविंद बाबू देशमुख प्रतिष्ठान के कार्यकारी अध्यक्ष डॉक्टर आशीष देशमुख ने स्कूल के उपक्रम की सराहना करते हुए सहभागी विद्यार्थियों का अभिनंदन किया। बॉलीवुड सिंगर और कंपोजर बप्पी लहरी के दुखद निधन की खबर संगीत प्रेमियों को झकझोर गई। बप्पी लहरी ने बॉलीवुड में बहुत लंबी पारी खेली थी। पॉप म्यूजिक को बॉलीवुड का एक अहम हिस्सा बनाने का श्रेय बप्पी लहरी को ही जाता है। गाने के साथ साथ ढेर सारा सोना पहनने के लिए भी वे अक्सर सुर्खियों में छाए रहे। वे हमेशा से फिल्मों में अपनी एक अलग आवाज और संगीत के लिए जाने जाते रहे। ज्यादा गहने पहनने की प्रेरणा उन्हें American rock star Elvis Presley से मिली थी। 2014 में उन्होंने लोकसभा चुनाव भी लड़ा था। 80 और 90 के दशक में भारत में डिस्को संगीत को लोकप्रिय बनाने वाले गायक संगीतकार बप्पी लहरी बरसों तक याद किए जाएंगे। अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल हेती सुरला में बड़ी सादगी से बप्पी लहरी को श्रद्धांजलि अर्पित की गई। सिटी के सबसे सुंदर व बड़े अंबाझरी उद्यान में पिछले चार पाँच महीनों से ताला जड़ा हुआ है। इसकी सूद लेने वाला कोई नहीं है। परेशानी नागरिकों को हो रही है। शहर के नागरिक दूरस्थ इलाकों से परिवार सहित यहाँ घूमने आते हैं, लेकिन निराश होकर घर लौटना पड़ता है। कैब या टैक्सी से पैसे खर्च कर आने के बाद भी उन्हें उद्यान में भीतर जाने नहीं मिलता। बच्चों का चेहरा उदास हो जाता है। बंद उद्यान देख उनका उत्साह और खुशी काफूर हो जाती है। वे गेट के बाहर कुछ देर तक बैठकर किसी और उद्यान की ओर निकल पड़ते हैं। पालक भी झल्ला उठते हैं। इस उद्यान के उद्धार के लिए मनपा ने पहले एमटीडीसी के सुपुर्द किया था, लेकिन एमटीडीसी ने कोई काम नहीं किया तो मनपा के जिम्मे आ गया। उद्यान विभाग के अधिकारी भी नहीं बता पा रहे हैं कि ये कब आम जनता के लिए खोला जाएगा। जन समस्या निवारण संघर्ष समिति के महासचिव एनएल सावरकर ने आरोप लगाया है कि जनता को अंधेरे में रखकर उद्यान को बंद कर दिया गया है। सावरकर ने बताया कि सुबह साढ़े पाँच से साढ़े सात बजे तक मॉर्निंग वॉक के लिए ही इसे खोला जा रहा है। बिजली और पानी के बिल के लिए मेडिकल को तिरपन करोड़ रुपए प्रति वर्ष चुकाने पड़ते हैं। इसके विकल्प के तौर पर सोलर पार्क बनाने का फैसला पाँच वर्ष पहले लिया गया था, लेकिन ये प्रोजेक्ट अभी भी कागजों पर ही है। उस समय राज्य में भाजपा के नेतृत्व वाली सरकार थी। सरकार बदली और मेडिकल के सोलर पार्क को मंत्रालय ने झटका दे दिया। वर्तमान में मेडिकल को कमर्शियल दर से बिजली आपूर्ति की जाती है। देश के प्रमुख सरकारी अस्पतालों में शामिल मेडिकल में नए नए विभाग तैयार किए जा रहे हैं। हॉस्पिटलों की संख्या बढ़ने लगी है। ऑपरेशन थिएटर भी बढ़ गए हैं। इस वजह से बिजली की आपूर्ति भी बढ़ी है। वर्तमान में मेडिकल को हर माह 20 लाख रुपए बिजली बिल भरना पड़ता है। यही वजह थी कि सोलर पार्क योजना आर्थिक रूप से वहनीय थी, लेकिन सत्ता परिवर्तन के बाद योजना पेंडिंग हो गई है। इस योजना से दो दशमलव छप्पन मिलियन टन कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन कम होने वाला था, यानी सोलर पार्क से दोहरा फायदा मिलना था, लेकिन सरकार की इच्छा शक्ति ही नहीं है। सौर ऊर्जा परियोजना का प्रस्ताव सरकार को 2017 में भेजा गया था। शहर में नॉन नेटवर्क एरिया में जलापूर्ति के लिए अभी भी टैंकर का सहारा लिया जाता है। टैंकर से होने वाली जलापूर्ति को लेकर कई बार पार्षदों की शिकायत के बाद उन पर जीपीएस प्रणाली लगाने का निर्णय लिया गया, किंतु आलम यह है कि न तो टैंकरों के संचालन के लिए स्थायी समिति की मंजूरी ली गई और न ही इन टैंकरों पर जीपीएस प्रणाली से संचालन हो सका, जबकि सार्वजनिक स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग ने स्थायी समिति की मंजूरी के बिना ही एक करोड़ इकहत्तर लाख रुपए का भुगतान तक कर दिया। सूत्रों के अनुसार वित्तीय वर्ष 2020-21 और 2021-22 के लिए विभाग की ओर से PMM technology private limited company को एक करोड़ इकहत्तर लाख का भुगतान करने का प्रस्ताव स्थायी समिति के विचारार्थ भेजा गया है। हालांकि स्थायी समिति ने अब तक इस संदर्भ में निर्णय तो नहीं लिया, किंतु जल्द होने वाली स्थायी समिति की बैठक में विषय पर गहमा-गहमी होने की संभावना जताई जा रही है। उल्लेखनीय है कि जीपीएस प्रणाली लगाने के लिए पीएमएम टेक्नोलॉजी कंपनी को ठेका आवंटित किया गया था, जिसके लिए कंपनी को खर्च के रूप में प्रति टैंकर पंद्रह रुपए की दर निश्चित की गई थी। शासकीय वैद्यकीय महाविद्यालय व अस्पताल से संलग्न सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल में कैथ लैब पुरानी हो गई है। इसकी दुरुस्ती पर हर वर्ष 30 लाख रुपए खर्च हो रहे हैं। अगस्त में उपकरण आउटडेटेड हो जाएगा। इसके बाद दुरुस्ती के लिए इसका बीमा नहीं निकाला जा सकेगा। इस हालत में नई मशीन की खरीदारी की प्रक्रिया को अभी से शुरू करने की जरूरत है, जबकि हॉफकिन द्वारा अब तक खरीदी प्रक्रिया शुरू ही नहीं की गई है। इसका मतलब साफ है कि अगस्त के महीने मरीजों की परेशानी बढ़ सकती है। सुपर स्पेशलिटी में उन्नीस सौ अट्ठानवे में हृदय शल्यक्रिया सीवीटीएस विभाग शुरू किया गया। उसी वक्त विभाग को कैथ लैब मिली थी। इसके बाद विप्रो कंपनी ने 2012 में चार करोड़ पचहत्तर लाख रुपए कीमत का नया उपकरण लगाया, जो सपोर्टर था। ये उपकरण भी इस वर्ष कालबाह्य हो जाएगा। इस संबंध में कंपनी की ओर से संबंधित अभियंता को जानकारी दे दी गई है। इसके बाद उपकरण की दुरुस्ती करने पर मेडिकल की तिजोरी से खर्च करना होगा, क्योंकि कालबाह्य होने के बाद बीमा नहीं निकाला जा सकता। नई मशीन लगने तक सर्विस कैथ लैब के रूप में पोर्टेबल कैथ लैब कंपनी द्वारा उपलब्ध कराई जाती है। स्थानीय नगर पंचायत के महापौर पद के लिए चुनाव का काफी प्रचार हुआ और अंत में चयन प्रक्रिया शुक्रवार को हुई। कांग्रेस बहुमत हासिल करने वाली पार्टी साबित है। कांग्रेस की ओर से हर्षा इंदुरकर के महापौर पद के नामांकन पर मुहर लगी। हालांकि कांग्रेस में कई लोग उपाध्यक्ष पद की जीत के लिए पार्टी नेताओं की पैरवी कर रहे हैं। कांग्रेस की हर्षा इंदुरकर ने सोमवार को महापौर पद के लिए नामांकन दाखिल किया। महापौर का पद अनुसूचित जाति महिला के लिए आरक्षित हुआ है। इस चुनाव में 17 सीटों के लिए वोटों की गिनती 20 जनवरी को हुई थी। 17 में से कांग्रेस के 8, राकांपा के 4, भाजपा के 4 और एक निर्दलीय है।
आठ कांग्रेस पार्षदों के चुनाव के साथ ही कांग्रेस को बहुमत मिला। हालांकि कांग्रेस में निर्दलीय उम्मीदवार विद्या लेंडे की वापसी के साथ कांग्रेस की ताकत बढ़कर नौ हो गई है। बहुमत के आंकड़े के बावजूद संभावित खतरे से बचने के लिए कांग्रेस ने एनसीपी के दो पार्षदों के साथ स्पष्ट बहुमत हासिल करने की ओर कदम बढ़ाया। कांग्रेस ने नौ सदस्यीय समूह को पंजीकृत किया, जिसमें समूह के नेता अमित ठवकर, शीतल येलने और विद्या लेंडे का समावेश है। नगर विकास, ऊर्जा, आदिवासी विकास, उच्च तथा तकनीकी शिक्षा, आपदा प्रबंधन, राहत एवं पुनर्वास मंत्रालय के राज्य मंत्री प्राजक्ता तनपुरे, काटोल नगर परिषद के पूर्व अध्यक्ष तथा शेतकरी कामगार पक्ष नेता राहुल देशमुख, शिवसेना के जिला प्रमुख राजू हरने, पंचायत समिति के सभापति धम्मपाल खोबरागड़े, उपसभापति अनुराधा खराडे सहित अन्य अधिकारियों की उपस्थिति में समीक्षा बैठक बुलाई गई। राष्ट्रवादी कांग्रेस, कांग्रेस और शिवसेना के पदाधिकारी एवं कार्यकर्ता भी बड़ी संख्या में उपस्थित थे। इस अवसर पर बोलते हुए पूर्व नगराध्यक्ष राहुल देशमुख ने बताया कि काटोल नगर परिषद में लंबे समय से चल रहे आंदोलन तथा सेवानिवृत्त कर्मचारियों की कई समस्याएं हैं। उन्होंने बताया कि वर्ष 2019-20 में दो महीने से वेतन नहीं मिला है। जायजा बैठक को संबोधित करते हुए राज्य मंत्री प्राजक्ता तनपुरे ने इस बैठक से ही तत्काल मोबाइल फोन पर म्हाडा और अन्य विभागों के वरिष्ठ अधिकारियों से संपर्क कर यहां की समस्याओं को तत्काल न्याय देने के निर्देश दिए। साथ ही भोरगढ़ के आदिवासी आश्रम स्कूल में जल्द ही अंग्रेजी माध्यम स्कूल शुरू होने की जानकारी दी। राज्य मंत्री ने यहां के गाइडेंस सेंटर व अध्ययन केंद्र का निरीक्षण किया तथा यहां के छात्रों को भविष्य के लिए शुभकामनाएं दी। ट्रैफिक पुलिस ने मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर 3070 वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे कुल मिलाकर दो लाख ग्यारह हजार सात सौ पचास रुपए का जुर्माना वसूला। इसी तरह मुंबई शराबबंदी अधिनियम के अंतर्गत दो मामलों में दो आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे एक हजार पाँच सौ चालीस रुपए का सामान जब्त किया गया। इसके अलावा जुआ अधिनियम के अंतर्गत पांच मामलों में बारह आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे एक हजार सात सौ पैंसठ रुपए का जुर्माना वसूला गया। उपरोक्त तो सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से nagpur सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक विभाग ने यह आह्वान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें।
तो nagpur HULCHAL में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।